हाई गाईज, वेलकम यूओ आल बंस अगेज और आज की इस वीडियो में हम लोग टाइमर 0 के बारे में देखने वाले हैं समझेंगे इसके ब्लॉक डाइग्राम को, इसकी वर्किंग को और इसमें यूज होने वाले इंपोर्टेंट रेजिस्टर्स के बारे में तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आपने इससे प्रिविएस वीडियो को नहीं देखा है, एक बार आप उसको जरूर से देख लिजेगा, क्योंकि उसमें मैंने टाइमर के बेसिक कंसेप्स को कवर किया हुआ है, तो फिलहाल ह कि इसमें हम लोग 0 से लेके 255 तक की values store कर सकते हैं, नेक्स हम लोग इसके features को देख लेते हैं, यहाँ पर timer 0 को हम लोग as a single channel counter use कर सकते हैं, इसके true हम लोग frequency को generate कर सकते हैं, external event counter की तरह इसको use किया जा सकता है, और इसमें हम लोगों को 10 bit का clock prescalar मिलता है, यहाँ पर आप लो लोगों का at mega 8 का pin diagram है, इसमें जो 6th number pin है, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे T0 लिखा हुआ है, तो basically यह जो 6th number pin है, यह timer 0 से भी associate होती है, अब इसका use क्या है, वो हम लोग आगे आने वाली slides में समझेंगे, next हम लोगों के पास है timer 0 का block diagram, देखे, मैंने बताया था, timer timer 0 को run करने के लिए हम लोगों को clock source की जरूरत होती है, और यह clock source हम चाहें तो internally ले सकते हैं, या फिर externally भी ले सकते हैं, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर clock selection block को देख लेते हैं अपने, यहाँ पर हम लोगों के पास दो option है, पहला option यह है कि हम लोग internal clock से ही अपने timer को run कर हैं, तो external clock को भी यहाँ पर connect कर सकते हैं, तो अगर आप external clock को यहाँ पर use करना चाहें, तो t nth number pin में आप लोगों को अपने clock source को connect करना पड़ेगा, यहाँ पर n basically क्या है, यह आपका number of timer है, फिलाल हम लोग timer 0 की बात कर रहे हैं, इसलिए यह जो है, यह t 0 है, मतलब कि हम लो internal clock को connect करना पड़ेगा, तो फिलाल मैं इसको use नहीं करने वाला हूँ, मैं internal clock को ही use करूँगा, तो internal clock में भी आप लोगों के यहाँ पर एक pre-scaler का feature मिलता है, pre-scaler basically है क्या, यह आप लोगों के frequency को divide करने के काम आता है, और pre-scaler की यहाँ पर कुछ predefined values होती है, वो हम लोग आगे आने वाले slides में discuss करेंगे, so basically यह चीज़ सेलेक्ट करने के बाद हम लोगों को यहाँ पर एक clock pulse मिलेगी, और उसके accordingly हम लोगों का यह जो timer 0 है वो run होगा, अब यह चीज़ हम लोगों को तो पता है कि हम internal clock use करने वाले है या फिर external, but यह चीज़ हम लोगों को अपने micro controller को भी बतानी पड़ती है, तो micro controller को बताने के लिए हम लोगों के पास एक register है TCCRN, और any helper basically क्या है number of timer, तो फिलाल हम लोगों का 0th number का timer है, तो हम लोगों का register जो होगा हो TCCR 0 होगा, तो इस register में हम लोग अपने कुछ values डालते हैं और उन values के accordingly हम लोगों का जो micro controller है वो यह पहचान बाता है कि उसको कौन से type का और कितने pre-scaler का timer use करना है, next हम लोगों के पास TCN, T0 register है, यह basically timer का data register है और इसकी जो values हैं वो 0 से 255 तक vary करती हैं, अब यह जो values हैं वो basically increase होंगी कैसे, देखिए यहाँ पर हम लोगों का जो है clock source आएगा, और जैसे जैसे यहाँ पर clock pulses आएंगी, वैसे वैसे हम लोगों का जो timer है, उसकी value बढ़ेगी, अब suppose करो initially हम लोगों का पहला pulse आया, तो हम लोगों की value है वो 0 से 1 होगी, अब इसके बाद हम लोग इस value को compare करते हैं अपने 0xFF से, मतलब कि हम लोग इस value को जो की 255 है, इसको compare करते हैं timer की value से, और जब त आपर जो control logic है वो again एक clock pulse बेजेगा और again यह जो value है वो 2 होगी, फिर से comparison होगा, फिर जो यहाँ है control logic महाँ से pulse आएगी और यह value 3 होगी, और up to 255 यह values increase होती रहेंगी, और जैसे ही यह values 255 reach करेगी, वैसे ही हम लोगों का जो control logic है, वो हमारे timer counter की value है उसको 0 कर देगा, जिस आप में ही हम लोगों का जो control logic है वो TIFR register के TOV0 नाम के flag bit को set कर देगा, TOV0 basically है क्या यह timer 0 overflow flag है, तो यह जो चीज है यह basically हम लोगों के interrupt को generate करने के काम आती है, तो next slide में इन चीज़ों को हम लोग 1 by 1 समझेंगे, next हम लोग 1 by 1 अपने timer 0 से associate registers को देख लेते हैं, इसमें सबस पहला हम लोगों के पास है TCCR 0, तो TCCR 0 basically है timer counter control register 0, यह वैसे तो आप लोगों का 8 bit का register है, but इसमें हम लोगों के सिर्फ 3 bits use होती हैं, और जो rest है वो आप लोगों की reserved हैं, अब हम लोगों को timer 0 को चलाने के लिए एक clock source की जरीरत होती है, जो की internally भी हम ले सकते हैं, या फिर externally भी ले सकते हैं, तो जो source आपको लेना है, उसके accordingly आप लोगों को यहाँ पर अपने जो ये values in को set करना पड़ता है, अगर आप लोगों ने values 0, 0, 0 दियें, तो आप लोगों का इस case में जो timer है वो stop condition में रहेगा, और अगर आप लोग यहाँ पर values 1, 0, 0 देते हैं, तो आप लोगों का जो है, internal clock source होगा, और इसमें कोई भी pre-scaling नहीं होगी, similarly अगर आप लोग यहाँ पर 0, 0 देते हैं, तो आप लोग basically यहाँ पर internal clock source को ही use करेंगे, और यहाँ पर आप लोग pre-scaler use करेंगे, 8 का, अब pre-scaler basically है क्या, suppose आप लोगों का जो microcontroller है, वो 16 MHz पर operate होता ह और यहाँ पर आप लोग यहीं से internal clock ले रहे हैं, और यहाँ पर हम लोग 8 जो है, वो pre-scaler use करेंगे, तो basically आप लोगों का जो output होगा, यहाँ पर वो क्या हो जाएगा, 2 MHz, यह आप लोगों का 16 MHz था, pre-scaler circuit ने basically इस 16 को divide कर दिया by 8, तो यह आप लोगों का जो effective यहाँ प प्री-scaler का use होता है, next आप लोगों के पास और भी सारे options हैं, जैसे आप लोग चाहें, तो pre-scaler 64 ले सकते हैं, 256 ले सकते हैं, और 1024 तक ले सकते हैं, तो यह तो बात हुए आप लोगों के internal clock source की, इसके बाद अगर आप लोगों के एक्स्टरनल clock source को use करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप लोगों के पास यहां पर दो option है, अगर आप value 01 बन देंगे, तो आप लोगों का external clock source जो है, वो select हो जाएगा, और जो timer है, वो इसके falling edge पर काम करेगा, similarly अगर आप लोग यहां पर values 11 बन देते हैं, तो external clock source यहां पर select हो जाएगा, और हम लोगों का जो timer है, वो rising edge पर काम करेगा, इसके बाद हम लोगों का second register है, TCN, T0, यह basically अपने अंदर कुछ values को hold करता है, और initial इसकी जो value होती है, वो 0 होती है, और यह जो value है, वो automatically increase or decrease होती है, with respect to clock pulse, और इसमें हम लोग जो values है, वो 0 से 255 तक की store कर सकते हैं, जैसे ही हम लोगों का 255 से exceed करेग है, वो overflow हो जाता है, और अपनी जो value है, वो इसको 0 कर देता है, इसके बाद हम लोगों का आता है TIE MSK register, यह basically interrupt mask register है, और यह interrupt के लिए ही use होता है, यहाँ पर एक चीज़ में आप लोगों को बताने चाहूंगा, इससे पहले जो हम लोगों ने 2 registers पढ़े हैं, वो सिर्फ timer 0 क के लिए ही dedicated है, बट यह जो TIE MSK है, यह हम लोगों के timer 0, 1 और 2, 3 के साथ use होता है, और इसमें हम लोगों का जो 0th number bit है, यह हम लोगों की timer 0 के साथ associate है, इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यह हम लोगों के timer 1 के साथ use होंगी, और यह timer 2 के साथ use होंगी, तो फिलाल हम लोगों को सिर्फ अपने 0th number bit को देखना है, यह bit basically है, T O I E 0, यहाँ पर यह bit हम लोगों के timer counter 0 के overflow interrupt को enable करने के लिए use होती है, अब interrupt के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, आप उसको जरूर से देख लिजेगा, क्योंकि वो अगर आपको समझ नहीं आया है, तो यहाँ पर चीज़े आपको लोगों को समझ बिल्कुल नहीं आने वाली है, तो यह bit basically क्या है, आप लोगों का जो local interrupt है, उसको enable कर रही है, बट local interrupt के साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर global interrupt को भी enable करना होता है, और उसके लिए हम लोगों को अपना जो SREG register है, जो overflow interrupt है, वो enable हो पाएगा, और यहाँ पर आप लोगों को जो SREG register है, इसका जो IBIT होता है, वो basically global interrupt को ही enable करने के काम आता है, और embedded C में हम लोगों के पास एक function होता है, SEI नाम से, आप इस से भी अपने global interrupt को directly enable कर सकते हैं, इसके बाद आप लोगों के पास TIFR register है, यह basically interrupt flag register ह होता है, और यह जो register है, यह आप लोगों का timer 0, 1 or 2, 3 के साथ associate होता है, और इसमें जो 0th number की bit है, that is, TOV0, यह हम लोगों का timer 0 से associate है, और इसको हम लोगों क्या बोलते है, timer counter 0 overflow flag, ठीक है, हम लोगों की यह जो bit है, यह कब set होगी, जब आप लोगों का timer 0 overflow होगा, और जब भी यह set होगी, हम लोगों का जो microcontroller है, वो ISR को execute करेगा, और जब वो successfully ISR को execute कर लेगा, उसके बाद automatically हम लोगों का यह जो bit है, वो clear हो जाएगी, hardware के through, और यह हम लोगों का overflow interrupt तभी execute होगा, जब आप लोगों का SREG register का Ibit, TIMS के register का TOIE0 bit, और TIFR register का TOV0 bit set होगा, अगर इन में से कोई भी चीज आप लोगों ने set नहीं की है, तो आप लोगों का interrupt serve नहीं होने वाला है, तो यह थे आप लोगों के timer 0 से associate registers, I hope आप लोगों को इतनी चीज़े समझ आ गही होगी, अगर आप लोगों के कोई doubts हैं, तो आप मुझे comment box में लिख सक तो मुझे motivation आप लोगों की तरफ से चाहिए, तो उसके लिए आप लोग चैनल को subscribe जरूर से कर लिजेगा, और आप लोग इन चीज़ों को अपने friend लोगों के साथ जरूर से share कीजे, so thank you so much for watching, जै हिंद, जै भारत